नमस्कार मार्केट संबाद में आपका स्वागत है गड़े दुस्तों की धूम मची है और घर घर भगवान स्री गड़ेश सुपराजमान है हर घर में जहां भगवान स्री गड़ेश की पूजा हो रही है तो कहीं कहीं सारुजुनिक बड़े बड़े पंडालों में भगवान स्री गड़ेश की भब मूट किया ब्राजमान है हम आपको उतर पुदेश के जहांसी के कुछ सारुजुनिक पंडालों का दर्शन करा रहे हैं जहां आपको बगवान स्री गड़ेश की विबन आकरतियों की प्रतुमाय देखने को मिलेगी और उनके आकर सक्र छटा विखेड की कलाय दिखाई देगी यह जो आप देख रहे हैं सीप्री बजार की छोटी माता मंदिर का पंडाल है जहां आप देख सकते हैं कि भगवान स्री गड़ेश कितनी विशाल प्रतुमा के साथ किस भव्विता से यहां पर राजमान है और यहां सेक्ड़ों की संख्या में स्रधालू रात के समय सजावट यहां पर की गई है इसके अलाबा यह जो आप नजारा देख रहे हैं यह सिप्री बुजार में गुर्दवारा के ठीक सामने केवल दूदवाले की जो गली है उस गली में एक बड़ा पंडाल लगाया गया है भरवान स्री गड़ेश का यहां कि सजावट आप दे तो बहुत मोहक नजारा होता है मुर्ध भी बहुत आकर सट है हम आपको कुछ सहरी इलाकों का भी पंडाल में जो मूतिया प्राजमान हैं उनके बारे में भी दिखाते हैं क्योंकि आज हमने कई जगर धामन किया और जहां जहां हम चाह सके यह नरिया बजा जो सहरी इलाको में हैं वहां से लश्मन गंज के लिए जैसे ही आप चलते हैं तो मोड पर ही आपको यह बड़ा पंडाल नजर आएगा जहां आप भगवान स्री गड़ेश की पिसाल पुत्मा को देच चते हैं भाब बंडर्सन आपको यहां पर मिलेंगे जुआ यहां पर कुई तनमायता के साथ लगे हुए हैं अब हम सहरी इलाके के दूसरे हिस्सों में चलते हैं जहां आपको दिखाते हैं कि पिस प्रकार से जो गुदरी महुला है सहर का गुदरी इलाका जिसे कहा जाता है उस इलाके में जो दो पृत्माइब राजमान हैं मुन को अलग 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 इसलाज य यह आप सहर के गुदरी इलाके में आ गए हैं यहां भगवान स्री गड़ेश का यह आकरशक मनमुवख रूप आपको पसंद आएगा और प्रितुमा भी काफी बिसाल है यहां इस समय भंडारे का कारकम चल लहा है और पूरे जब तक यहां पर भगवान स्री गड़ेश की प प्रितुमा ब्राजमान है तब तक यहां पर बंडारा चलता है काफी भगवान और आकरशख प्रितुमा है काफी पड़े सुरूप में यह प्रितुमा है इसी प्रितुमा से ठीक सामदे गुद्री के ही मोहले में एक दूसरे इलास्य में हम आपको लेकर चलते हैं जहां ए सारी गलेश की जो परतुमाहें क्या प्रमान वहां है हमने दर्स अमस्तर के अञार किया और अब अलग यलाकों से आपको भ़वान से जो परतुमांढंबार में उनके अब हम आपको सहरी इलाके का ही एक अन पंडाल दिखाते हैं जो की नजाई बजार महुले में हैं और यहां भी बड़े आकर्षक तरीके से सजाबटी गई है यह बड़े बजार में आप प्रवेश करते हैं तो वहां पर आपको यह नजारा देखने को मिलेगा कापी लंब समय से यहां पंडाल में धरवान स्री गड़ेश की मूर्टी लगाई जाती है लेकिन इस मूर्टी के साथ आपको कुछ और बिसे स्थायमी हम आपको दिखाएंगे यह फ़लाल आप गुद्री का ही धरवान स्री गड़ेश का पितमा का पंडाल में जो राजी है पित्मा उसका दखन कर रहे हैं तापी आकर्षक तरीके से इसको सजावट किया गया है और रौसमी बहुत अच्छी है स्रद्धा के साथ जो यहां आकर्षण है बल यहां पर देखने को बिलता है यहां के जो यूवा है हम आपको बता दें कि यूवा काफी उत्साय के साथ यहां पंडाल में भवान स्री गड़िस की पत्मा को बराजमान करते हैं और पूरी जद्धा भाव के साथ इनकी भत्ति के जाती है सहर के इलाकों में भावान स्री गड़ेश की अच्छी अच्छी पत्माएं आपको देखने को मिलेंगी यहां दिख सकते जैसा कि मैं बता रहा है यह वाओं में काफी जो सह काफी उपसाय है और आज भारत का जो मैच चलने है उसको लेका भी यहां पसाय है अब हम आपको यह नजाय वजार वाले इलाके की जहां पत्मा कि हम आपको बात कर रहे थे हम आपको दिखाते हैं और यहां पर भावान स्री गड़ेश के साथ राधा कृष्ण और मां बुर्गा की वी पत्मा आपको नजार आएगी जो कि आपको अन कहीने यहां पर सब पहले आप सामने आप देखेंगे तो भावान स्री गड़ेश राधका और भावान स्री किस्न के साथ में माल दुर्गा की भी पत्मा यहां पर प्राजमान की गई है और यह पिछले कापी समर से जैसा जुम्हें ने आपको बढ़ाया यहां पर ब्राजमान की जाती है बड़ा वजार में जैसे ही आप आएंगे और बड़ा बजार से निजाई बजार मोहले के लिए प्रुविस करते ही आपको पड़ा पंडाल सजन नजाराएगा जहां आपको भावान स्री गड़ेश स्री किस्न राधका और मां तुर्गाती दुर्गा की अब प्रत्मा आपको निजाराए प्रत्मा को और भब तरीके से यहां से बाद में इनकी बिसा जिन्याता यहां से निकाली जाती है अब हम आपको यहां से लेकर जो बड़ा बजार का रामलीला मैदान है वहां लेकर चलते हैं और वहां पर हाला कि काफी बड़ी प्रत्मा लगाई जाती है लेकिन इस बार यह दिख सकते हैं रामलीला मंच से बड़ा बजारका हालाक यहां पर इस बाद प्रत्मा प्राजमान की गई है लेकिन इसके पास मही मुड्ली मनुहर का प्राजिन मंदर हम आपको भी उसको दिखाते हैं और इसी रामलीला मंच के पीछे एक अन गड़जी की जो प्रत्मा प पड़ी है अब तरीके से इसको आप देख सकते हैं लगाई गई यहां पर सजावड़ यहां पर हर पंडाल में आपको बहुत को सुरत नजारा रही होगी यह नजारा बड़ा बजारका है सामने मुल्ली मनुहर का मंदर है जैसा कि मैं आपको बता रहा था यह काफित प्रा पर देख सकते हैं यह मानिक चोख में जहां आप गरीब दाजवाली गली में जाते हैं अज़ेवी आपको जानकारी है तो इस गरीब दाजवाली गली में जो बरसिया की मार्केट है उस मार्केट के अंदर इतनी बहतरी सजावट है मुझे लगता है कि अन्ड़ पंडालों कि बिच्छा यहां बहुत बहुत बैतरीं तरीके सजावट की गई है पूरा मार्केट सो जाया गया है हम आपको यह दिख सकते हैं कि पूरा नजारा दिखा रही है और साथ में यहां पर जो भगवान स्रीगरेश की पत्मा ब्राजमान की गई है वो कितनी सुंदर है उसको भगें चल रही है और हम चांड इस्तरिपा को आपको नहीं नहीं दिखा पाए लेकिन यहां किस्षाजावट आपको जरूर मन्मुम हुई लगी इसके साथ में हम आपको अब पच्कुईया माता का जो मंदर है यहाँ पर भरवान स्रीगड़ेस की परतुमा बराजमान की गई है उसका नजारा दिखा रहे हैं क्योंकि भरवान स्रीगड़ेस की यहाँ काम भी विशाल परतुमा लगाई गई है इसकिलाब आपको हम पच्कुईया वाली माता के मंदर के भी दस्तन कराते हैं क्योंकि यहाँ आने पर अगर आप माता जी के मंदर के दस्तन ना कर सकें तो यह हमारे लिए ठीक नहीं होगा और हम आपको अब माता के मंदर के तरह बलेकर चलते हैं यहाँ के सजावाट देखिए और सजावाट के साथ में यह बंदर के तरह हम आपको मुड़कर चल लए हैं कि फुपूरत ना जारे आपको सुर्फ और सुर्फ मार्केट संबाद पर देखने को मिलेंगे क्योंकि हम गली-गली खुनते हैं आपको गली-गली की खबरें दि इस मंदर के बाद अब हम आपको लक्ष्मिय ब्याम मंदर के ठिक सामने बने गलेज भवन की वो मूर्ती दिखाएंगे जो भगवान संका जी के आवतार की है यह देख सकते हैं आप यह गलेज सब्संग भवन है एल्वियम मंदर के ठिक सामने बना हुआ है यहाँ पर पित्मा है वो आप देखेंगे कि भगवान स्री गरेश जरूर है लेकिन इनका स्वरूप भगवान भुलेनात के रूप में दिया गया है काफी खुब सूरत है रंग बरंगी छटा के पीश बदलती रोसनी में यहां का जो नजारा है आप देख सकते हैं यहां पर भजन प तुमाओ का तरसन कराया आपको यह रिपोर्ट कैसी लगी हमें बसरूर बताईए मार्केट संबाद के लिए अनेली मौर की रिपोर्ट